नमस्कार दोस्तों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं अभिषेक चौहान और आप देख रहे हैं यूपी scholarship से जुड़ी हर वो ताज़ी खबर जिसमें आपको पता चल जाएगा कि क्या scholarship में चल रहा है, कब तक scholarship आपकी आ जाएगी। तो यूपी scholarship की पहली किस्त जो है वो कब तक आएगी उसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं और ये पूरी वीडियो उसी के रिलेटेड जो है होने वाली है। तो यूपी scholarship 2023 अगर मैं आपसे बात करूँ तो बहुत बच्चे ऐसे हैं 2023 में जिनकी scholarship कुछ वजह से रुक सकती है। वो वजह क्या है वो मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में, क्योंकि उसके लिए मैं अभी प्रिपेयर कर रहा हूं और वो सारे टॉपिक मेरे पास अभी भी अवेलेबल हैं, पर मैं अगली वीडियो में उसको ज़्यादा अच्छे से बता पाऊँगा। कुछ काम है जो आपको करने हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यूपी scholarship में अगर आपने आवेदन किया है तो आपके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट जो है वो समझ में आ चुकी है। अगर आपको समाज कल्याण विभाग द्वारा जो प्रवेश के जितने विद्यार्थियों को यूपी scholarship जो है उसके लिए अगर आपने आवेदन किया था तो आपकी scholarship जो है वो आ जाएगी, उसमें आप बिल्कुल टेंशन मत लें। और जैसे आपको बता ही दूं, मैं पहले भी आपको मैंने बताया कि भाई एक तो 2 अक्टूबर को जब गांधी जयंती होती है, 2 अक्टूबर को पहली किस्त जो है वो बच्चों को मिलती है। इस बार भी बहुत से बच्चों को, नौवीं दसवीं वाले बच्चों को बहुत scholarship जो है इसमें मिली है। तो इसमें तो ऐसा कोई शक नहीं है कि नहीं मिलती, उसमें तो आपको scholarship जो है वो मिलती है। अगर आपने अभी तक यूपी scholarship के लिए आवेदन नहीं किया तो आपके जो है खाते में पैसा जो है ट्रांसफ़र नहीं हुआ है, ये तो कोई <coughs> बात ही नहीं है। इसमें तो सिंपल आप सभी को पता भी है कि हाँ भाई पैसा ट्रांसफ़र जो है वो नहीं हुआ है। आप scholarship को लेकर परेशान हैं तो आपके बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। जानकारी निकल के आ रही है कि जिन विद्यार्थियों ने यूपी scholarship के लिए आवेदन किया है उनके अकाउंट में जो पैसा है वो फरवरी से आना शुरू हो जाएगा। और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि कई बार यूपी scholarship के लिए आवेदन की जो तिथि है वो बढ़ाई गई है, ठीक है, बढ़ाई जा रही है। तो इसलिए जिन्होंने आवेदन किया है और सत्यापित में थोड़ा वक्त लग रहा है तो वो टेंशन बिल्कुल ना लें। आपको जनवरी, पूरी जनवरी तो ऐसा ही है कि पूरा महीना लग सकता है कि हाँ पूरा महीना निकल जाए अभी तक जो अपडेट है। पर यह है कि फरवरी में पहले ही वीक से आना शुरू हो जाएगी। यूपी scholarship की अगर बात करूं मैं तो यूपी scholarship 2022-23 में जो अभ्यर्थी आवेदन किए हैं काफ़ी चिंतित हैं, क्योंकि भाई किसी कोई कह रहा है कि उनके फॉर्म फॉरवर्ड नहीं हुए और बाकी बहुत सी प्रॉब्लम मैं ये भी देख रहा हूँ कि भाई स्टेटस शो नहीं कर रहा या और कोई प्रॉब्लम आ गई, भाई वेरिफिकेशन नहीं हो रहा, या हमारा फाइनल हमने कर भी दिया है, बीएड वालों को प्रॉब्लम आ रही है कि भाई हमने फाइनल भी कर दिया फिर भी करेक्शन वाली कुछ प्रॉब्लम जो है वो दिखा रहा है। तो अगर ये भी आपके साथ हो रहा है तो आप बेफिक्र रहो, निश्चिंत रहो, कोई ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आपको आपकी जो scholarship है वो फरवरी के फर्स्ट वीक तक आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो चलो इस वीडियो को इतनी यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। अगली वीडियो इसको SUBSCRIBE कर लो भाई चैनल को, अगली वीडियो में आपको जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो दे के जाऊँगा, ठीक है जी। चलो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।